जब आप pencil खरीदने जाते हो तो आप दुकान वाले को बोलते हो भाया एक pencil देदो और दुकान वाले से एक pencil लेकर आप खुसी खुसी अपने घर चले जाते हो लेकिन हम आपको बता दे तो ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि हो सकता है कि आपके पास एक गलत pencil आ गई हो अब आ आपको उस pencil के ऊपर लिखे code को देखना चाहिए अब हम आपको बताते हैं कि किस code का मतलब क्या होता है इन code में एक होता है H जिसका मतलब होता है hard और एक होता है B जिसका मतलब होता है black जैसे जैसे pencil के H के आगे का number बढ़ता जाता है pencil की hardness बढ़ती जाती है कम hardness वाली pencil artist work के लिए होती है और अब बात करते हैं B की तो आप समझी गए होंगे कि B के आगे का number जैसे जैसे बढ़ता जाता है वो pencil के लिखाई और काली होती जाती है और simple language में अगर आपको कुछ ना समझ में आए तो आप H B code की pencil ले सकते हैं ऐसे ही best knowledge के लिए प्लीज चैनल को subscribe कर कर दो कर दो